पांच किलो मटर को पांच मिनट में छीलने के लिए गर्म पानी में सारे मटर को डाल देंगे। तीन से चार मिनट तक इसे ऐसे ही गैस की फ्लेम पर रहने देंगे और इसे ढक देंगे। और इसके बाद इसे इस तरह तरीके से किसी भी स्टेनर में निकाल लेंगे और फिर से उसे उसी पतीले में ठंडे पानी में डाल लेंगे। और इस तरीके से मटर बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं और बड़ी आसानी से छीले जाते हैं। ये देखिए कितनी जल्दी ये छिल रहे हैं। इसको मैं एक ही हाथ से छील रही हूँ और बड़ी आसानी से ये निकल रहे हैं। और ये देखिए कितने सारे मटर को कितनी जल्दी मैंने छील लिया है। और इसे एक छलनी में निकाल लेंगे ताकि सारा पानी निकल जाए। और इन मटर को सुखा लेंगे या फिर पांच मिनट के लिए इसे पंखे के नीचे रख देंगे, ये सूख जाएंगे। मटर को जिप वाले बैग में इस तरीके से डाल देंगे। अगर जिप वाला बैग नहीं है तो साफ और सूखी पॉलीथीन में भी डाल सकते हैं। और इसे फ्रीजर में स्टोर करेंगे, छह महीने तक खराब नहीं होंगे।